मिया बीवी की टेंशन क्यों होती है? यह सोच कर ही मेरे पेट में गुदगुदी सी मशने लग जाती है क्योंकि अब मेरी उमर भी शादी करने योग यह हो गई है और मैं दूआ मांगती हूं और लाह सुभानवा तालह से कि इसी भी मिया बीवी के बीच टेंशन ना हो तो ही बहतर है हे हाई हलो नमस्ते जी सत्रिया काल अस्सलामों आलेकूम मैं निधी शर्मा इंडिया से और आज अनंत पुर से सूपर हिट बयान पर हम रियाक्शन करने जा रहे हैं जिसे दिया है हजरत अलामा एहमद नक्स बंदी सहब ने जिनको मैंने एक बार पहले भी सुन रखा है मुझे बड़े फ़नी लगे थे इन्होंने एक एक एक्जाम्पल दिया था कैसे शोहर तो बाहर बियानी उड़ाता रहता है और बीवी जो है घर के अंदर काम करकर के मरी जाती है तो जितने भी लड़के हैं ध्यान रखो अपनी वाइफ का खयाल रखो जो भी बाहर खा रहे हो ना एक्स्ट्रा कॉन्टिटी में अपनी वाइफ के लिए लेकर आओ और थम्नेल में मैंने देखा कि मौलवी सहाब जो है उन्होंने अपने स्टाइल में पगरी पहन रखी है या टोपी पहन रखी है तो बड़ी फैसिनेटिंग सी डिफरेंट सी प्यारी सी लगी अब हम भी राजस्थानी हैं भाई तो हमने भी इस साफा पहन लिया तो चलिए खमा गणी कहकर बिस्मिल्लाए रह्माने रहीम के साथ वीडियो स्टार्ट किया जाए अब जाए पहुत खतर्नाक हो जाती बहु बने तक ऐसा रहती सास बनते की ऐसा ख़ोगा इसा जाती है हो बहुत खतरनाक हो जाती है और ता बहु बेटा दोनों मिलके खुशी से बात करे तो क्या खिला के मारी की मेरे पुट्टे को बदली जगया अच्छा अनंतपुर में कुन सा इसा बेटा है जो बेगम को छोड़ेंगा अम्मी से मजाखा करेंगा एक हाथ उठाओ अम्मा मजाख करने की चीज़ नहीं है पैर पढ़ने की चीज़ है अरी वाइस है भैन मजाख करने की चीज़ नहीं है इहतेराम की चीज़ है और बीवी पैरा पढ़ने की चीज़ नहीं है मजाख करने की चीज़ है समाह Allah rules मेरे से मिल करो भूत मसले lei हल करता हूँ मही और गगेर तावीश के हल करता हूँ खुदा की ख़स्ट मी यह वे बगेर तावीश के बगेरada 2-0-2020 आकजीं हजार की तावीश दे देते सू बातों बातों में वैस्ट है बोलो अम्मा क्या है? पैर पढ़ने की चीज है और बेगम? मजाख डरो नप परे बोलो बोलो मजाख करने की चीज है जरते लगते है ना बेगम के साथ मजाख कर रहे तो बहन मुले अभी बहाई यहा को जो चुले में खुषा, माठी मीरा चुलन ने कुछ गया है, भाबी के साथ अंडा तल रहा, रोटी दालता करते हैं, मा इच रहे जा, आईसी अवाजा निकलत थे अंडर, यह हमारे भैना निकलते ही, इन लोगा यहाँ बैठे रहे दो, यह वहाँ बीच में भी बैठे रहे दो, इन लोगा इस निकलते ही अवा वाजां कैसी आ रहे थे के जिंदगी में ने हसें लोगा मौलाना की तखीर सुनके, ऐसा हस रहे हैं, चिचोरे पने के बाता है, दोनों बीवी शोहर है, उन्हें अंडा तो भी तलें दे, रोटियां तो भी बलान दे, निच्चे मुंडी उपर पैरां तो भी करें दे, उसका शोहर उसकी पीवी, उन्हें बीच में काई कूर, नहीं, सास है तो दूआ दियो, अच्छा और एक बात बोलू, सास को सबसे ज्यादा घुसा का बाता, बोले सो वाले को पांसो रुपे ना, हाला के ये खिसे मेरे घर में नहीं हुए, मगा में को तजरुआ है, सुन सुनके देख देख के, बोले सुवाले को पांसो रुपे ना, हम सास को सबसे ज्यादा घुसा का बाता, बोलो, बहु खुश हो तब, किसे, है दिवाना है तू, हाला है कहा है, पक्का अनन्ता पूर कही छेने, सास को सबसे ज्यादा घुसा का बाता, जब उसका बेटा, उसकी TV कू बाहर लेके जाता देखो है है सुब बढ़दाश कर सकती सास तू उसको लेके गया कैसा बाहर जाके दो तीन घंटे ट्राल मार के आये समझो दोनों इधर घर में तीन घंटे में तीन मुड़े निकल जाते दर बढ़दाश कर सकती है अरी क्या है बई दोनों husband wife है फिरने जा रहे हैं घूमने जा रहे हैं तो क्या से बुरी बात क्या है मैं कुछ समझा दो मैं बोलके रुकातों कल से पूरों को अरे अल्ला का शुकर अदा करो तुमारा बेटा हलाल रिष्टे के साथ धूमने जा रहा अगर तुम उसको घर में बीवी के साथ जाने नहीं दींगे उन्हें दूसरों को ले लेके फिरता तुमा को पता भी नहीं चलता तुम घर में खाली रोटिया सेखते रहे ना उन्ह में बाहर पूले जा मौना सेख देता में का हा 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 आ और बेगभा में को लेके जाने दो बेगम से फोन पर बात करने दो बेगम से हसरा बोल रहा अच्छा रहा रहां रहने दो बेगम को लाके पैसे देरा में इने दो बेगम के साथ खुश है अल्ला का शुकर अदा करो है अल्ला मेरा लखते जिगर नूरे नजर अपनी भीवी के साथ खुश नजर आ रहा है इस अधिया है इस मुआ समझ में यहां मैं को अरे लोगां भुद्गुर्गुर के देख रहे हैं होड़ता है बाबु भाई सेल्फटी तो है ना मेरी सेल्फटी बहु बहु के साथ खुश रहा तो सासव माख खुश हो ना भई जब अगर तुमा को बहू के साथ बेटा खुश रहा, तुमा को तकलीफ होती, तो फिर शादी करके लाइच कई को, पुट्टे को ऐसी रख देना था हमारे तरफ? हाँ भाई नई मैं भी ऐसा तखरीर करता हूँ तखरीर करता हूँ लोग हां हसते मेरे बयान में मेरे को हसाना मकसद नहीं है ये इत्ते बड़े मजमे कूद तीन तीन घंटे बिठाना बोले तो ऐसीच करना पड़ता तखरीर मैं एगर सीरियस बोलना चुरू करा समझो इमाम नसाय यू Number एाप सावेिय न यू लिखा है इमाम बुखारी न इसको यू बयान किया इमाम आजम का इस पर ये तहकरा है इमाम शाफ़ी न इसको इस तहकरा को इस अंदास में बयान किया है मैं ऐसा बोलना चुरू का रहा तो, वो गली में से 16, वो गली में से 26, ये इधर से 18, इधर से 22, फिर आखरी में महें मौलाना दोनों मिलके, हाथ मिला लेके, मौलाना तुम तुमारे घर को जाओ, मैं मेरे घर को जाता हूं, बाबू सेट बोलते है, मर गया भी तुहाइंदा जएसे हालत, जएसी बोलिंग, जएसी बैटिम भई, जएसी पीछ है वइसा खेलना पड़ता यार, हर पीछ पे चेका मारो ठीख आउत हो जाती वइसा नहीं होता, पीछ को देखके बैटिंग करना पड़ता, है ना भई, तो आप देखो, आप हमा कर रहे हैं, भाज मौला ना रहते चोटे छोटे दिलों के रहती दिल उनका हो तकलीफ होती हो तो फिर मैं बोलता हूँ जब मेरे को पबलिक को देखे तेरे को इत्ती तकलीफ होनी वाली तो बुलाया जो कई बुरे बात समझा रहाँ गया जब आप मेरे को बुलाएं तो मेरी आदाओं से आपको खुशोना जरूरी है मेरी तक्रिर को अकसेप्ट करना आप जरूरी है इसी तरीखे से जब आप किसी को बहू बना के घर को लाए है तो फिर बहू के नाज, नख्रे, लाणा, महबत, खुलूस बाज-बाज उक्त उन्हें घुसे में भी आती, उन्हें इन्सान की चौलाद है जिन की बेटी तो नहीं होती बाज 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 बा तो फिर भाव बनाके लाइच काईकू, जब तुम यह नहीं कर सकते तो फिर उसके असाथ तुम रिष्टा करे काईकू, उसके बावाकन से पलंग, अल्मारी, फ्रीच, एरकुलर, लिएच, काईकू. बढ़ाश करना परता, भाव इंसान है, जल्दी बोलो, इंसान है, तुम लों के घर में जो होनों भी इंसान ही जहे, वा सुमान अल्ला, अल्ला का शुकर है इंसान से शाधी करें तुम लों, तो इंसान है तो उसके साथ उसको खुसा आता नहीं आता कभी, कभी पच्ची साल की बच्ची है और अभी बच्ची खाली उमर के अतेबार से बालिख हो जाती, मगर मैच्च्यूरिटी नहीं आती उसके अंदर, उसको धके खा, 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 खा के, 35 साल, 40 साल में औरत मैच्च्यूर होती, आपन लोग आँ बोले तो रोजाना बाहर निकलत चालिस खिससे देखते, 40 कहानिया सुंते, 40 वाकियात देखते, औरत घर के बाहर निकलती, चार दीवारी में रहने वाली ना उन् Them खिससे देखती, ना कहानिया देखती, ना किससे बात करती, कुछ भी नहीं परदे में, इसलिए औरत बालिख तो होती, मगर मैच्च्यूर नहीं होती, समझदार नहीं होती समझदार होने के लिए उसको टाइम लगता, कम से कम दो बच्चों की माँ बन जाए या चार बच्चों की माँ बन जाए जब जाके वो समझदार होती है उस वकद तक सास को सास बन कर नाई माँ बन के रिश्टा निभाना चाहिए मुहबत से रिश्टा निभाना चाहिए प्यार से रिश्टा निभाना चाहिए उसकी जिद को बरदाश करना चाहिए उसकी शरारत को बरदाश करना चाहिए उसकी तबियत को समझना चाहिए उसको दिलाते रहना चाहिए उसको खिलाते रहना चाहिए उसके मौामलात पूरे करते रहना चाहिए उसकी खुशियों का लहाज रखो उसकी खाहिशात का लहाज रखो उसकी आरजों तमन्नाओं का लहाज रखो जब तुम ये सारे काम करते हो तो एक वक्त आएगा सास बीमार पढ़े के बिस्तर पर ऐसे पढ़ेगी के जरूरत तो नहीं चा सकेगी उस वक्त तक तुमारी बेटी ससुराल से नहीं आएगी यही पहु तुमारी बेटी बन कर बिस्तर पे तुमारी खिदमत करनी सुधानल्ला, वड़ा मेसेज तुम अब नड़ी मते तो उन्हें जब नड़ी मत देती इसका मतलब क्या हो और कॉमें सब्सक्राइब अल्ला का खानूने अब इनों ना समझ है बच्चिय भाई बच्चिय थोटी बच्चिय यार और वो बेटी बेटी सोंही हैं अपके घर में देखो 20 साल की ए आपके घर में 20 साल की बेटी है इतना भी बोलो उसके अतना नादाम खरमे कोई भी प्पूल वो गॉड़ यह वी फूल यह पूल है। बाज बेटियां जिद्धी रहते हैं बाज बच्चों में ही तबियत में शरारत है थी सुनते नहीं बात समझते नहीं मगर आप नहीं सुन्री नहीं समझते लें पाकड़ा किसी के नड़ी मोड़ देते हैं को समझाना उसको मुहबब़ से देखना उसके उसकी उसकी वेक्नेस का है उसकी कुम्जोरी का है का सुनती भास बच्चेह क्या करते हैं तरहाँ पर्ली दिला अर्नश की फिसलते 10X200 बेचाना रूठ यहादभी मच्ध सहग तरहाँ आप उन्हें की खुटा की खसम मेरी सास मे कि पूरी दुनिया में जुत्ते औरता यह बैठे वे नहीं। इल्ओं की भी कम्जोरी है यह इल्ओं कुछ ने मालूम अपने कु मालूम ओ के बोलू क्या भो गा Works कि यरिंगे मजलूम लोग आंग इन विजभbl का क्व्सबड़र हम इने निक टेंशनों से गुजर रहे हैं इसने ऐसर अग्रत की संखने आप ऑगर उसको दूर कर दी अना औरत घूलाम बन जाती बी वी बीवी ने घूलाम बन धी गुलाम, तुम लगा नक्प सुनो जी औरता, लाइट ले लो, बातां कर लो, तुम लगा, बातां कर लो, हम लोग कुदरा बॉलें दो, अवरत की एक कमजोरी है क्या मालूं और तारीफ सुनना भूत पसंद कर दी अबा अवरत को दिवाना बनाना है घुलाम बनाना है तारीफ कर देना उसकी तारीफ तारीफ कर देना एक बीवी और शोहर दोनों में जगड़ा दो बच्चे हो गए जगड़ा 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 आठ साल गुजर गए जगड़े में आठ साल गए जगड़े में आठ साल गए लड़ते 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 अपने पीर पीर साब को बोले जाके हज़र हम दोनों तलाख लेने का इरादा कर लिए अलग होने का मैं इनको तलाख देना चाहता हूँ आप हमारी तलाख करवा दीजिए हज़र खिबला परेशान हो के दिवाने पुटे ये क्या कर ले रही तुम लोगा आट साल होगा शादी होके दो बच्चे पैदा हो गए आप क्या है रहे तुम आश आदि वाने पने के बाता आज़ि जिंदगी गुजर गई क्या चीचोरे पने के बाता है बोले नहीं हज़र नई बढ़राशार आप नहीं रहे सकरे बोले नई बढ़दाश हो रहा हज़द क्या हुआ क्या बोले हज़द मैं काम से आता हूँ जरा कुछ बोलता हूँ इन्हों मैं कुछ जावा बन देना शुरू करते जावा बन देना शुरू करते इन्हों जावा बन देते कि मैं खुछ आता हूँ मैं और पुकारता हूँ और पुकारता हूँ इनों चुले में जाते बरतना पटकते पिलेटा फोड़ देते घड़ा पोड़ देते मैं खुछे में आता हूँ फोन फोड़ देता हूँ अलमारी तोड़ देता हूँ ऐसी चलते चलते पूरे सामना खराब होते घर में बच्च तांचर रहे घर में नए चाहिए हज़ए ये जिन्दगी बेकार जिन्दगी हज़द कि खिबला बुले पूरी मिजाद समझ गए रहे चामल मत ते बड़े लोगा है चामल मत के देख लेते हैं ला पूरा नेकरते समझने आगा हज़द को खाना पूरा नहीं पका वलके हज़त खिबला बोले मिया एक काम करो तलाख को अब फिल वक्त रोकिंगे मेरा एक नुस्खा है बावा एक तावीज है मेरे पास अच्छी तावीज है मैं देता हूँ वो तावीज पहनो तीन महेने देखेंगे सुदर गए तो अच्छा है नए सुदरे तो फिर तलाख करा दिंगे हज़त खिबला बोले तो जी अच्छी बात है सरकार आपका हुकम आपका गुलाम हुमें आप जो बोले और मन्जूरे सरकार बच्ची को पुछे क्या बोलती है मा एक ताविज देता हूं तीन महेने के अस्टे पेन ले जी अच्छी बात है सरकार आपका हुकम जी अच्छी बात है तो हज़त खिबला बोले ये ताविज पेनने की कागस की इसकी इसकी नहीं है अमल करने की ताविज है जी अच्छी बात है हुजूर बच्ची को बोले बेटी तु ज़रा बाहर जा बले दुलन को बाहर भेज़ दिये बीवी को शोहर को बिठाए अपने मुरीद को बोले मिया तु किता बेवखुफ है रहे तु घर बाहर काम कर रहा धूप में है घुसे में है उससे है ये है वो है उससे तेरी बीवी का क्या तालुक रहे तु आके बच्ची के ओपर कैसा उटता नालाया बाहर वालों का घुसा कि अपनी बीवी पे निकालता क्या बाहर का घुसा बाहर निकाल ले ना घर को आया तो इनसान बनके अदब से अखलाग से आना मुहबत से बात करना घर में आके और अगर तेरी बीवी जवाबा दी बरदाश कर सबर कर औरत नाकिसल अकल है तेरी फसली से बनी सो है बरदाश कर औरत को पहला हुकम क्या बोले बरदाश कर औरत को फिर दुसरी बात बोले तेरी बीवी कुछ भी अच्छा काम करी उसकी तारीफ कर बोले कुछ भी अच्छा काम करी तारीफ कर आज के बाद तू हर काम पे बीवी की तारीफ करेंगा करता नहीं बोले तो करता हूं सरकार करता हूं आज के बाद बीवी की तारीफ करेंगा और अगर वो कुछ जवाब दे दी वो कर दी तो घुसे में नी आएंगा बरदाश करेंगा जी अच्छी बात है सरकार दो बातां बोले बस बोले बाहर जा तीन महेने तक इसके ओपर अमल करके आ उसके बाद तलाख कराएंगे बोले ये अच्छी बात है बोला फिर उसके बीवी को बलाएं बला के बोले मा तू कैसी नालाइख बच्ची है शोहर मीमे खुदा है अगर अगर अल्लह के बात किसी को सजदा करने का हुकम होता तो शोहर को सजदा करने का हुकम होता और नालायक तू इतने बड़े मरतबे वाले अत्मी को जवाब आ देती आज के बाद जुबान पे लगाम दे शोहर को जवाब नहीं दे ना बाहर पचास कामा करता लोगों के बातां सुनता खुसा सुनता काम करता धूप में बारिश में सर्दी में मेहनत करके घर को आता आए बाद तू उसको जवाब आ दी तो उसको घुसा पलट किया था आएंदा से तू जवाब नहीं देंगी बोले सरकार नहीं देती हाई इन्दा से शोहर को खुसा शोहर खुसा करा बरदाश करेंगी सबर करेंगी बोले जी अच्छी बात था उसको क्या बोले बरदाश कर तारीश कर इसको क्या बोले सबर कर और पलट कर जवाब मत दे पलट कर जवाब जोर से बोले पलट कर जवाब दो बात ना बोले औरत बोले जाओ तीन महीने के बाद आओ नई संबले तो फिर तलाख करा दिंगे बोले अच्छी बात है बोले के चले गए तो चले गए अब ज़रा गुस्सा था एक दिन ज़री तवेट संबलने लगी दोनों की संबले दुसरे तीन इन दो पहर को आया घर को खाना काने पहले गए खाना निकाला अइसा ने बोल राव हज़त बोले नहीं अदब से बात करना घर का घर में बायर का बार बोले आथे की बेगम खाना निकालते अगर ऐसे ही मौलवी सहाब या पंडिट जी जो होते हैं वो हमको ग्यान देने लग जाएं घरों की यह जो लडाईया है वो बंध हो जाएंगी कि अच्छी बात उन्होंने बोली बर्दाष्ट करो भाई And men and women are equally important. That's feminism. Feminism यह नहीं है कि ओरत बहुत उपर है. Equal rights दौनों को मिलने चाहिए. Especially वो ओरते जो housewives होती हैं उन्होंने बाहर की जिंदगी ज्यादा देख ही नहीं होती है. और पती भी अगर ज्यादा अपने आपको बहुत महान समझने लग जाएगा I am the man of the house. बाकी लोगों को dominate करने लग जाएगा. तो उससे घर में लडाईयां भढती ही हैं कम तो हर्किज नहीं हो सकती. तक्रीर और बयान अगर इतने लाइवली इतने फणी होने लग जाए ना तो पूरा यूथ अट्रैक्ट हो जाएगा इनकी तरफ. बूलने का तरीखा जो है. That is supreme. I love the accent. And I really hope कि दुबारा से हमें मौलाना साहाब को सुनने का मौका मिले. रहिमन धागा प्रेम का मत तोडो चटकाए तूटे से फिर ना जुड़े जुड़े गांट पड़ जाए. तो बार बार लडाई जगड़े नहीं होने चाहिए और अगर हो भी गए हैं तो अभी प्रण ले लो कि next time नहीं होगा. चाइना के अंदर जब एक कटोरी टूट जाती है तो उसको सोने की वायर से चिपका देते हैं ताकि वो और ब्यूटिफुल हो जाए. तो पुरानी लडाई जगड़ों को छोड़ करके उस टूटी हुई कटोरी को सोने से जोड़ करके एक नया जीवन स्टार्ट करते हैं. तो लहाल के लिए बस इतना ही आप अपना और अपने सभी घरवालों का अपनी बेगम का या अपने शोहर का तो खास तौर पर खयाल रखियेगा. अन्मारिड हैं तो इन बातों को याद रखियेगा. हापी मारिड लाइफ. अलाहाफेज.